नमस्कार प्यारे साथियों, neet update 2024 में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे जैसे neet के counselling के दिन नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे ही neet के जो रद्द होने की और भी दोस्तों संभावनाएं लगातार बढ़ती जा रही है। सो आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। सो प्यारे साथियों, आज का यही वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आपने भी neet 2024 का एग्जाम दिया है और आप चाहते हैं 2024 के अंदर neet क्लियर करके और एंट्रेंस एग्जाम के माध्यम से सरकारी गवर्नमेंट कॉलेज में एमबीबीएस करना, सो फ्रेंड्स एक बार इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम ही है, कोर्ट ने जो है 24 लाख विद्यार्थियों के खिलाफ जाके एक फैसला दिया था कि रीनीट जो है दोबारा कंडक्ट नहीं होगा। वहीं दोस्तों, विपक्ष ने इस मांग को और ज्यादा उठा दिया है। दोस्तों, विपक्ष का कहना है अगर neet का जो पेपर लीक नहीं हुआ तो इसके अंदर सीबीआई जांच क्यों कर रही है, और अगर लीक नहीं हुआ तो गिरफ्तार क्यों किए गए, और वो कौन लोग हैं जिनको आपने गिरफ्तार किया है, और फिर भी एक तरफ आप जो कह रहे हैं कि neet जो है लीक नहीं हुआ है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं उच्च सदन में द्रमुक के मोहम्मद अब्दुल्ला के एक निजी संकल्प पर जो है चर्चा में भाग लेते हुए कांग्रेस के शक्ति सिंह गोहिल ने कहा कि neet परीक्षा देश के लाखों युवाओं का जो जुड़ा मामला है। जी हां दोस्तों, neet परीक्षा के माध्यम से जो डॉक्टर जो बनते हैं वो भारत के जो स्वास्थ्य का जो भविष्य है उस जो है विभाग को पूरा संभालते हैं। यानी जो छोटे से छोटे से लेके और बड़े से बड़ी जो कोई बीमारी उन सभी को जो है निदान जो है दोस्तों वो neet जो क्लियर करिए करते हुए जो है कैंडिडेट जो पास होते हैं वही दोस्तों जो है इसका इलाज करते हैं। लेकिन जब वो डॉक्टर ही रिश्वत देके बनेंगे और पैसों के माध्यम से वो डॉक्टर बनेंगे तो जो भारत के जो भविष्य का निर्माण होगा वो दोस्तों कैसे जो है सरकारी जो सेवा जो स्वास्थ्य विभाग में जो है सेवाएं देगा और कैसे वो जो इलाज कर पाएगा। क्योंकि दोस्तों आज के दौर में कितनी बड़ी बीमारियां रोज फैलती है, कैसे वो लोग जो है इलाज करेंगे, और पैसे के दम पर जब डॉक्टर बन भी गए तो क्या वो सही इलाज कर पाएंगे। और अगर दोस्तों neet जो है लीक नहीं हुआ तो फिर उन्होंने neet प्रणाली का जो विरोध क्यों किया सभी ने। और दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने भी अगर माना है कि लीक हुआ है, सो फ्रेंड्स अगर लीक हुआ है तो इसको रद्द क्यों नहीं किया गया। दोस्तों विपक्ष इस मामले को लगातार लेकर जब बैठा हुआ है, आज भी सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों सीबीआई को साफ-साफ निर्देश दे रखे हैं, एसओजी टीम को निर्देश दे रखे हैं कि अगर आपको कोई पुख्ता सबूत और ज्यादा इसके अंदर मिलते हैं सो आप लेके आ सकते हैं। अभी भी जो है दोबारा neet को जो है दोबारा कंडक्ट करवाने का जो फैसला है उस पर दोबारा चर्चाएं होगी, दोबारा एक बार इस फाइल को खोला जाएगा और दोबारा दोस्तों neet के ऊपर फैसला होगा। सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कहा है सीबीआई को, आप जो जांच करते रहें, काउंसलिंग हो जाए चाहे neet के अंदर जो प्रवेश मिलता है फिर भी आप जांच को बंद नहीं करें। अगर आपको फिर भी कहीं इसके अंदर चूक मिलती है तो आप जो लेके आते रहें सबूत, और सबूतों के आधार पर एक बार दोबारा फैसला होगा। सो फ्रेंड्स, भले ही इसकी काउंसलिंग का जो है तारीख वगैरह दे दी है, लेकिन दोस्तों काउंसलिंग रद्द भी हो सकती है, क्योंकि लगातार neet का जो मुद्दा गरमाया हुआ है दोस्तों, इन सालों में पहली बार जो इतना बड़ा लीक का जो मामला गरमाया वो दोस्तों neet का रहा है। बाकी पेपर तो काफी सारे लीक हुए हैं, और जैसे दोस्तों विपक्ष ने, कोचिंग संस्थान ने, यूट्यूबर्स ने, सभी ने neet के मामले को उछाला है दोस्तों, वैसा कोई भी मामला नहीं उछाला गया, क्योंकि neet दोस्तों एक छोटी मोटी जो कोई परीक्षा नहीं है, ये बहुत बड़ा एंट्रेंस एग्जाम है, बहुत बड़े स्तर का है और बहुत ही जिम्मेदारी पूर्वक जो है इस एग्जाम को जो करवाया जाना था, क्योंकि दोस्तों जो भविष्य के डॉक्टर है उनका निर्माण जो है ये पहला जो पड़ाव है जो दोस्तों neet रखा गया है। सो फ्रेंड्स, आपका neet आज भी रद्द हो सकता है। अगर आप ऐसे ही neet से जुड़ी सारी अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो एक बार चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों आपकी क्या राय है, अगर आप भी चाहते हैं neet को रद्द करवाना तो कमेंट में re neet 2024 जरूर लिखें, ताकि आपके कमेंट्स के आधार पे हम भी दोस्तों एक जो नई रिट याचिका जो दोस्तों दायर कर सकें और काउंसलिंग को रुकवा करके एक बार दोबारा जो है सुप्रीम कोर्ट का जो मुख है वो neet की ओर जो है आकर्षित कर सके। सो फ्रेंड्स, आज के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बड़ी अपडेट के साथ।